तो गाइस आज हम इमोजी से foods के नाम guess करेंगे तो देखते हैं किसको कितना grade मिलता है किसी ने अगर 1 से 4 तक solve किया तो उसको C grade 5 से 8 तक किया तो B grade और अगर 9 से 14 तक कर लिया तो A grade मिलेगा तो चलो फटा फट से शुरू करते हैं तो गाइस आप यह पहली मुझी देखो और फटा फटसे मुझे food का नाम नीचे comment में बता दो जल्दी से comment करो और कमसे आप पहले वाले को तो बताओ ये तो बहुती इजी लगा ना तो नोगे ज़स कर लिया हुगा यह स्ट्राऊबरी यह milk और यह हाथ मिला ना यानी शेक तो बर यह स्ट्राऊबरी मिल्क शेक लगता है सबको पहला पॉइट मिल गया है लीकिनिर सेकेंड पॉइंट वाला दाव लगाना बड़ा मुश्कि तो अभी तुम लोग मुझे कमेंट में बता दो मैं मान जाओंगा कि तुम लोग को आता है क्या सेकेंड पॉइंट का दाव लगाया तुम लोगों ने यह बार्बी और यह सब लाइन में खड़े हैं जिसे अंग्रेजी में कहते हीं क्यूँ तो बन गया बार्बी क्यूँ यह टफ धाना लगता है कुछ लोग सेकेंड वाले में हार गये हैं लेकिन अगर तुम जीत गए हो तो फटा-फट से लाइक करो अगर नहीं भी जीत तो भी कर दो यार फस्ट वाला तो किया यह कौन सा फूड है फूड भी हो सकता है और थोड़ा पीने वाला आइटम भी हो सकता है फूड मतलब से खाने वाला नहीं होता है न येस तो जल्द इस निच्छे कमेंट करो ओ मेरे हिंट के बाद लगता है बहुत लोगों ने केस कर लिया है ये है शू और ये पी तो मिलाओ भीने पे बनगे सूप तुम्हें टमाटर का सूप पसंद है प्याज का पसंद है या फ़र पालक का पसंद है पते निक पालक का सूप किसको पसंद है अगर तुम्हें है यह तो भाई तुम लोग फटा फटा दोगे मुझे अच्छे से पता है यह चाट चाट के खाते हो तुम लोग जल्दी से कमेंट करो यह फिंगर और यह चिब्स तो मिला देने भी बन गया फिंगर चिब्स जिसे फ्रेंच फ्राइज भी कहते हैं मैं जानता हूं तुम लोगों ने अंसर किया है येस तो चलो अभी नेक्स्ट में देखते हैं अभी यह वाले फूड का नाम बताओ मुझे यह थोड़ी टफ है मैं नहीं लगता काफी को आता होगा इसलिए अगर तुम्हें आता तो चल्दी से लिख दो कर्मेंट में यह एफ यह रन और यह चाबी है यानि की तो मिलाद ने पर बन गया फ्रैंकी खाया कभी फ्रैंकी मैंने तो नहीं खाया मैं सब सुनाया फ्रैंकी के बारे में वह इतना अमीरो वाला डिश कभी नहीं खाया हम लोगों ने ओके चलो अभी नेक्स्ट वाल इमोजी से मुझे फूड का नाम तुम लोग निचे कमेंट में बता दू यह भी इजी ही है येस तो तुम लोग जल्द से कमेंट करो यह तुम तप रहा है गरम हो रहा है तो यह ही हो और यह ड़ॉग तो मिला देने पूद constitution act Arai होट डॉग यह तो खाया भाई मैंने अ इतना तो खाया है, तुम लोगोंने भी शायद खाया होगा खाया तो बता ना, अभी लगता है तुम लोग काफी लोग जीत रहे हो तो जल्दी सा भी ये वाला बताओ ये बता दोगे तो मैं मान जाओँगा कि तुम लोगोंने बता दिया भाई ओव क्या बता दिया था तुम लोगों ने ये स्पा ये गेट और ये टी तो मिला देने पर बन गया स्पैगेटी ये नूडल टाइप की चीज होती है मेरे खाई नहीं है कभी लेकिन अगर तुम लोगों ने इसका गेस कर दिया ना तो भाई तुम लोगों के लिए तालिया बसती है और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना दोबारा याद दिला रहा हूँ चलो अभी फड़ा फड़ से नेक्स्ट वाला देखते हैं कि अभी ये वाला कमेंड में बता दो आई होब काफियों के लिए ये इजी होगी है येस तो फिर जल्दी समझे कमेंड में बताओ ये है एपल और ये पाई मैट्स वाला पाई का वैल्लियू तो मिला होते ने पर बन गया एपल पाई किया कभी खाया है ये अंग्रेज दो कि ये जादे तो मैं देखा यूएस में ज़ादा मतलब लोग खाते हैं यहां इंडिया में तो कमी खाते हैं लेकिन जानते समय मूवीज में बहुत देखा है ये जालो अभी यह वाला बता दो यह भी आइस फोरंड की ही डिश है इंडिया में नहीं बनता कम बनता हैं बनता सकते हैं तो तो तुम लोग मुझे बता दो ये है तबा यानि पैन और ये केक तुम मिला दिने बनके पैनकेक खाया है कभी पैनकेक? आँ भाई खाया ही होगा चलो अभी ये वाला बता दो ये तो भाई सब की फेवरेट छीज होती है और तुम लोग की भी है तुम मुझे कमेंट में बता दो भाई ये है टूथ पेस्ट तो उसमें से हम लोगी लेंगे पैस्ट और ये है ट्री पेड तो बन गया पेस्ट्री भाई पेस्ट्री मुझे बहुत पसंद है बहुत मसा आता है खाके येस तो चलो अभी मुझे ये नेक्स्ट वाली का बता दो जल्दी जल्दी कमेंट करो बाकी लोग जीत रहोंगे तुम लोग को फटा फट से बताना है ये भी बता दिया गया ये है कॉटन और ये कैंडी तो मिला देने पे बन गया कॉटन कैंडी भाई कॉटन कैंडी तो कितना खाया जब मेला लगता था तो मेले में खाते थे यार अभी तो मेला देखा ही नहीं है कोरोना के चेकर में हो चलो फिर अभी ये वाला बता दो ये भी भाई मैं हिंट नहीं दूँगा हिंट देते ही तो फटा-फट फटा-फट कमेंट कर दोगे तो जल्द इसे मुझे बता दो ये भाई कुछ फट रहा है तो ये हो गया पॉप और ये कौर्ण तो मिला देने पर क्या बन गया पॉप कॉर्ण क्यों सही है ना तुम लोगों ने आंसर कर दिया होगा तो चलो अभी ये नेक्स्ट आले फूट का ना भी तुम लोग मुझे फटा-फट से कमेंट में बता दो ये तो काफी इजी है और डेली सब लोग घर पे खाते ही है इसल और ये चुडेल है जो माइंक्राफ में भी तुम लोग ने देखा होगा या निकि विच तो बन गया सेंडविच ऐसे तुम लोग जानते हो कि नहीं मैं माइंक्राफ के भी वीडियो डालता हूँ अपने दूसरे चैनल पर चाहे तो उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हूँ ओके चलो अब ये लास्ट वाली मुझी का बता दो तुम लोग फिर देखते हैं किसको कितना मार्क्स मिला ये भी इज़ी है तो फटावट से कमेंट करो क्या बता दिया था यार ये भी तुम लोग बड़े हुश्यार हो गए हो ये है स्प्रिंग और ये एक रोल है पीपर का रोल तो मिला देने पे बन गया स्प्रिंग रोल खाए रहे क्या तुम लोगोंने स्प्रिंग रोल मेरको बहुत पसंद है चलो फिर अभी बताओ तुम लोगों का ग्रेड क्या आया है ए बी या सी आई होब सबके बड़ी आया होगा तो फटावट से लाइक कर देना और अगर ये वाली वीडियो नहीं देखियो तो ये न